Good morning my dear friends और daily routine स्टार्ट हो गया है। मॉर्निंग में सबका यही काम रहता होगा। बच्चों के उठने के बाद आजकल बच्चे थोड़ा सा लेट उठ रहे हैं, थोड़ा सा मॉर्निंग में लेट हो जाता है काम करना। यही कंबल वगैरह, ब्लैंकेट्स वगैरह जो भी होते हैं, इनको तय करके इनका जो भी नियमित स्थान होता है, निर्धारित स्थान होता है, सॉरी, निर्धारित जगह पर जो भी इनका जगह होती है वहाँ पर उनको रखना, ये तो सभी के घर में काम होता ही है। आजकल जो है सर्दी में काफ़ी ज़्यादा कपड़े होते हैं, चाहे वो पहनने वाले हों चाहे वो ओढ़ने वाले हों। और बच्चों को नहलाने के बाद ये जो कपड़ों का ढेर लगता है ये भी मतलब काफ़ी बड़ा होता है। अब तो इंतज़ार है कि जल्दी से सर्दी जाए और फिर गर्मी आए। मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी भी अच्छी नहीं लगती, बट वो जो हल्की हल्की वाली होती है जिसमें ना ज़्यादा ठंड होती है ना ज़्यादा गर्मी होती है, वो वाला मौसम मुझे अच्छा लगता है। ये वाला मौसम अच्छा लगता है जिसमें ना तो बच्चों को इतने ज़्यादा कपड़े पहनने पड़े और ना ही ये ब्लैंकेट्स वगैरह, रजाइयाँ वगैरह, कंबल वगैरह इनका झंझट हो, तो तब थोड़ा हल्का हल्का सा लगता है। और इस हिसाब से तो मुझे गर्मियाँ पसंद है और इस हिसाब से भी पसंद है कि गर्मियों में बच्चे वगैरह कम बीमार पड़ते हैं और हम लोग भी कम बीमार बीमार पड़ते हैं, खुलकर रह सकते हैं गर्मी में। और सर्दी में मतलब हर, वैसे तो हर मौसम की अपनी एक महत्ता है, हर महत्व है। कभी सर्दी अच्छी लगती है, सर्दी हो तो गर्मी अच्छी लगती है, गर्मी हो तो सर्दी अच्छी लगती है। तो इसी के साथ ये मेरा मॉर्निंग का काम चल रहा है। और इसी तरह से मॉर्निंग का शेड्यूल तो खैर काफ़ी का सभी का ही, जो हाउस वाइफ्स होती है या जो भी वर्किंग हो, सबका ही बिजी रहता है। और ब्लैंकेट्स वगैरह तय करना, उसके बाद घर की सफाई करना और डस्टिंग वगैरह करना और झाड़ू पोछा वगैरह करना, ये तो डेली का काम ही होता है सबका ही, लेडीज़ का। और ये जो काम है ये तो मतलब काफ़ी ज़्यादा होता है, इस काम में तो काफ़ी इतना टाइम लग जाता है पता भी नहीं चलता है। और आजकल खैर थोड़ा सा लेट भी हो जा रहा है बच्चों की वजह से कि बच्चे घर पर रहते हैं, वरना बच्चे अगर सुबह सुबह स्कूल चले जाएं तो थोड़ा जल्दी भी काम निपट जाता है। बट वही आजकल थोड़ा सा लेट हो जा, जा रहा है फ्रेंड्स। और आप बताइएगा फ्रेंड्स, आपका कितने बजे तक काम निपट जाता है? मेरा तो काफ़ी लेट तक होता है, ऐसा नहीं कि मैं सुबह सुबह निपटा कर बैठ जाऊं और जब तक मैं काम ना निपटाऊं तब तक मेरा नहाने का भी मन नहीं करता। तो जब तक काम निपट जाए, मेरा झाड़ू पोछा वगैरह सब लग जाए, उसके बाद ही मेरा नहाने का काम होता है, उससे पहले नहाने का काम नहीं होता है। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, सुबह सुबह नहाने के बाद ही उनके काम स्टार्ट होते हैं, बट मेरे साथ ऐसा नहीं है। मेरा जब तक काम कर सारा हो जाए उसके बाद ही ये सब कुछ होता है, मतलब काम करने के बाद ही नहाना धोना होता है मेरा। और ब्रेकफास्ट तो खैर मेरा तभी हो जाए जाता है जब हस्बैंड सुबह ऑफिस के लिए जाते हैं, उसी टाइम उनको ब्रेकफास्ट देने के बाद और उनका lunch pack, breakfast pack, lunch pack करने के बाद जब वो ऑफिस चले जाते हैं उसके बाद मैं भी कर लेती हूँ। उसके बाद बच्चे उठते हैं उनको तो फर्स्टली सबसे पहले तो दूध पिलाना होता है और उसके बाद ही फिर उनका कुछ काम होता है। तो लगे हुए हैं फ्रेंड्स इस तरह से सफाई करने में। और बच्चे अभी थोड़ी देर पहले ही उठे हैं, बच्चों के उठने के बाद फिर बेड वगैरह झड़ता है, ब्लैंकेट्स वगैरह तय करके रखते हैं, उसके बाद ही मन करता है कि हाँ अब झाड़ू पोछे का टाइम आ गया है। और इस तरह से फ्रेंड्स आप बताइएगा फ्रेंड्स आपका किस तरह से रूटीन चलता है और कैसा आपका कैसा होता है, मतलब सुबह सुबह नहाने धोने के बाद आप सब काम करते हैं या फिर मेरी तरह ही आपका रूटीन है। वैसे मेरी तरह सब लोगों का नहीं होता है, मेरी सिस्टर्स का भी नहीं है, वो भी कहती है कि काम मतलब टाइम पे निपटा लेना चाहिए जल्दी जल्दी, बट नहीं हो पाता है। जैसे अब आजकल तो खैर लाइव क्लासेस नहीं है, बट जब लाइव क्लासेस होती है तो फिर उनके साथ बच्चों के साथ बैठना भी पड़ता है और थोड़ा सा आलस सा भी आता है, थोड़ी देर मन भी करता है कि थोड़ी देर अब बैठ जाओ, मतलब इतना भी ऐसे मशीन की तरह काम नहीं किया जाता कि पूरे दिन मशीन की तरह ही भागते फिरते रहो। वैसे तो जितना चलते फिरते रहो, एक्टिव रहो, उतना शरीर अच्छा रहता है। और फ्रेंड्स उसके बाद मैं बना रही हूँ दाल अरहर मसूर की। मोस्टली हमारे घर में अरहर मसूर की दाल बनती है या फिर एक दाल वो जो मखनी होती है जिसमें साबुत उड़द और राजमा डलते हैं। यहाँ पर मैंने जो अरहर मसूर की दाल होती है जिसको पीली दाल भी कहा जाता है, उसको मैंने उबाल कर रख लिया है। और इसमें मैं इसको धोने के बाद एक ही सीटी लगाती हूँ इसमें, और उबालते टाइम मैं इसमें हल्का सा तेल, थोड़ा नमक और थोड़ी हल्दी डाल देती हूँ। बाकी प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, ये जो जो भी चीज़ें होती हैं इनका तड़का मैं बाद में लगाती हूँ। और उसके बाद इसी में नमक, हल्दी, मिर्च और सब्जी मसाला डाल देती हूँ। उसके बाद वो उबली हुई दाल ऐड कर देती हूँ और हाँ टमाटोज़ भी ऐड करती हूँ। प्याज लहसुन के बाद नमक हल्दी मसाला डालने के बाद टमाटोज़ ऐड करती हूँ। एक बड़ा टमाटर यूज़ होता है। उसके बाद दाल डाल देती हूँ और उसके बाद थोड़ा पानी ऐड करके इसको बॉयल ला, ला देती हूँ हल्का। और लहसुन से इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस दाल में। और आप चाहे तो बाद में लहसुन का अलग से भी तड़का लगा के इसमें ऐड कर सकते हैं। ये वाला दाल की मैंने अलग से भी रेसिपी शेयर की है और वो मैंने परफेक्ट तरीके से बनाई थी, मतलब दाल बनाने के बाद। और इस वाली दाल में देसी घी का तड़का, देसी घी ऊपर से डाला जाता है, बहुत अच्छा लगता है। और हरे धनिए से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। कसूरी मेथी मैंने एक आधी बार डाली थी, मेरे हस्बैंड को इसमें पसंद नहीं आई थी, उन्होंने बोला था इसमें कसूरी मेथी मत डाला करो, इससे उसका टेस्ट अच्छा नहीं होता, तो मैं मतलब अच्छा नहीं लगता उनको इतना, तो मैं कसूरी मेथी इसमें इतनी नहीं डालती हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स दाल रेडी है। ये चावल के साथ बहुत टेस्टी लगती है दाल और रोटी के साथ भी काफ़ी अच्छी लगती है।
Hello friends, welcome back to my channel. और कैसी हैं आप सभी लोग फ्रेंड्स? और आशा करती हूँ फ्रेंड्स आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ, मस्त हूँ, स्वस्थ हूँ। और आशा करती हूँ कि आप अपने अपने घरों में या बाहर घूम भी रहे हैं तो सुरक्षित होंगे फ्रेंड्स। अपनी सुरक्षा अपने हाथों में है, अपना स्वास्थ्य अपने हाथों में है। और आज की नई नई बातें स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स मौसम मौसम तो हमारे इधर अच्छा चल रहा है आजकल। धूप काफ़ी अच्छी आ रही है, काफ़ी कड़क, इतनी तेज़ धूप आ रही है कि ऐसा लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा टाइम नीचे धूप में बैठा भी नहीं जा रहा है। इस तरह के दिन में तो काफ़ी तेज़ धूप रहती है और बाकी फिर शाम होते होते धूप थोड़ी हल्की होनी शुरू हो जाती है और इस तरह का मौसम रहता है। आप बताइएगा फ्रेंड्स आपके साइड कैसा है? ये इंडिया है, कहीं पे कैसा मौसम रहता है, कहीं पर कैसा मौसम रहता है, सब जगह थोड़ा थोड़ा डिफरेंट सा मौसम रहता है। आप बताइएगा आपके साइड कैसा मौसम है? आप थोड़ा थोड़ा मतलब गर्मी सी आ गई है या अभी ठंडी चल रही है आपकी साइड? और बताइएगा फ्रेंड्स ये मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। और आज सैटरडे है, कल संडे है, तो कल हस्बैंड जी की छुट्टी है, कल तो कुछ भी नहीं बन पाएगा, ना व्लॉग ना ही कोई क्लिप रिकॉर्ड हो पाएगा, कुछ भी नहीं हो सकता है। थोड़ा Receipe वगैरह का मैं शूट कर लूँ, बट बाकी कुछ नहीं हो पाएगा क्योंकि संडे को कुछ नहीं हो पाता। संडे को शेड्यूल काफ़ी बिजी रहता है। अब हस्बैंड की छुट्टी रहती है तो सुबह फिर थोड़ा हम भी थोड़ा आलस आलस से काम करते हैं, जब हस्बैंड को ऑफिस जाना होता है फिर तो हम भी थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं काम कि फटाफट उनको उनको मतलब उनके लिए ब्रेकफास्ट बनाना है, रेडी करके देना है और लंच बॉक्स रेडी करके देना है। तो इस तरह से हमारे भी काफ़ी काम काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं फिर आने तक, मतलब एकदम से फिर लोड नहीं पड़ता है फिर। बट जब छुट्टी होती है हस्बैंड की तो हम भी थोड़े से आलसी हो जाते हैं और फिर हम भी सोचते हैं चलो संडे ही तो है, एक दिन हम भी आराम करें, थोड़ी लेट उठे, इस तरह से होता है। तो फिर ब्रेकफास्ट होते लेट हो जाता है, फिर दिन का लंच और ऐसे लेट ही होता जाता है, फिर सुबह ही लेट हो जाए तो। कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्चों को कोई बात समझाते हैं और वो उस बात को समझते ही नहीं है, कुछ भी हम जितना भी समझा लें नहीं वो समझते ही नहीं है। और कभी-कभी ये सिर्फ बच्चों पे ही अप्लाई नहीं होता है, हम बड़े लोगों पर भी अप्लाई होता है। कई बार ऐसा होता है कि हम हमारे हस्बैंड हमें कुछ बात समझाए तो हम उस बात को या तो या तो समझ नहीं आती है, कुछ इस तरीक तरीका समझाने का इस तरह का होता है, या फिर कई बार हम जानबूझ के ये जो मजाक सा करते हैं उसमें भी हम जानबूझ के ऐसा करते हैं कि हाँ आप समझाने की कोशिश करते हैं बट हमें समझ ही नहीं आ रहा है। कई बार हम ऐसा ड्रामा भी करते हैं। तो इसी तरह से हस्बैंड वाइफ का होता है, कई बार वाइफ भी ऐसी बात बोल देती है हस्बैंड को कि ऐसा लगता है कि पता नहीं हमारी बात जो हम बोल रहे हैं हस्बैंड समझ नहीं रहे हैं या फिर समझना ही नहीं चाहते हैं, मतलब उनको समझ ही नहीं आ रहा है, मैं हम समझाने हम सही तरीके से समझा नहीं रहे हैं या फिर वो समझना ही नहीं चाह रहे हैं, मतलब कि वो ऊपर ऊपर से हमारी बात सुन रहे हैं, उसकी डीपनेस में नहीं जा रहे हैं, समझना नहीं चाह रहे हैं, कई बार ऐसा लगता है। तो ये जो चीज़ है ये बच्चों में भी अप्लाई होती है और हम बड़ों में भी अप्लाई होती है। और इस तरह का कई बार आ जाता है, कई बार एक ऐस, कई कोई ऐसी ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसमें ऐसा लगता है कि पता नहीं हमारी ये बात जो है हम वो समझना नहीं चाह रहे हैं या मतलब समझना चाहते ही नहीं है, इस तरह से ऐसा लगता है। कई बार ऐसे मौके आ जाते हैं ज़िंदगी में, फिर बड़ा गुस्सा आता है, बहुत गुस्सा आता है। बच्चों के केस में तो कई बार गुस्सा उतर भी जाता है कि क्या तुझे समझ नहीं आ रहा है जो हम बता रहे हैं, ये बात समझ नहीं आ रही। कई बार बच्चों के केस में तो उतर जाता है, पर वही है हस्बैंड के केस में या वाइफ के केस में तो नहीं समझ आ रहा है तो चुप ही बैठना पड़ता है, इसी तरह से होता है। और फ्रेंड्स आप बताइएगा आपके घर में संडे किस तरह से जाता है। और संडे का तो खैर ज़्यादातर घरों में बिजी शेड्यूल ही रहता है, बट ये है कि जहाँ कभी कभी हस्बैंड की मतलब कोई किसी किसी जगह पे जिसके हस्बैंड की संडे को छुट्टी ना होती हो, किसी और दिन छुट्टी होती हो, कई बार ऐसा भी होता है किसी की मंडे को, ट्यूसडे को, या कई बार कोई कुछ लोग ऐसे होते हैं कि किसी का वीकली मतलब वीकेंड में दो ऑफ होते हैं, सैटरडे संडे भी कई लोगों का होता है, या फिर किसी किसी के बीच में इस तरह से होता है कि वो संडे की छुट्टी ना ले, कभी बीच में भी ले सकते हैं, इस तरह से भी होता है। वैसे उसका भी फ़ायदा है क्योंकि संडे के दिन काम निपट नहीं पाते, आगे पीछे में काफ़ी काम निपट जाते हैं। और कल के लिए वैसे तो मैंने पहले से ही सोच कर रखा है, सुबह ब्रेकफास्ट में क्या बनाऊंगी, लंच में क्या बनाऊंगी, डिनर में क्या बनाऊंगी, इस तरह से पहले ही मैंने लाइन अप करके रखा है कि क्या क्या चीज़ें बनाऊंगी। बाकी देखते हैं हस्बैंड की चॉइस के अकॉर्डिंग रात को एक बार उनसे पूछूंगी कि कल ये चीज़ बना दूँ, अगर वो बोल देंगे कि हाँ यही सब कुछ बना दूँ तो ठीक है, नहीं तो फिर उनके अकॉर्डिंग चलेंगे, फिर देखेंगे। नहीं तो कई बार मेरे हस्बैंड ऐसे भी बोल देते हैं कि कल मैं बनाता हूँ ये चीज़, दिन में मैं बनाता हूँ, या सुबह कई बार ब्रेकफास्ट में बोलते हैं, पूरा ब्रेकफास्ट नहीं बट कोई एक पर्टिकुलर चीज़ जो उनको बनाना अच्छा लगता है, जो उनको भी जो उनको लगता है कि मैं काफ़ी अच्छा बना लूँगा। कई बार इस तरह से भी होता है कि हमारा प्लान फिर कैंसिल हो जाता है जो हम सोच के रखते हैं। तो इसलिए मैं तो एक बार रात को हस्बैंड से डिस्कस कर लेती हूँ कि कल ये बनाया जाए। अगर वो बोलते हैं कि हाँ ठीक है ये बना लो, क्योंकि हस्बैंड की छुट्टी है तो उनके अकॉर्डिंग ही चलती हूँ तो उन, उस दिन तो उनके अकॉर्डिंग ही बनता है कि जो उनका खाने का मन हो और इस तरह से ही चलता है। वैसे तो मोस्टली ज़्यादातर घरों में ऐसा ही होता है। तो हैप्पी संडे फ्रेंड्स, आप सभी को संडे अच्छे से मनाइए और मज़े कीजिए। संडे का दिन मेरे तो बच्चे भी वेट करते हैं कब पापा की छुट्टी होगी और प्लान्स तो काफ़ी सारे बना कर रखते हैं, यहाँ यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे, बट ये है कि सब प्लान पूरे नहीं हो पाते हैं, कई बार तो कुछ भी नहीं हो पाता है, घर में ही रह जाते हैं। बट ये है कि कभी कभी प्लान बनाकर चलते हैं, सुबह जल्दी जल्दी काम करना शुरू कर दे तो काफ़ी सारे काम हो भी जाते हैं फ्रेंड्स।
और डिनर में आज बन रहा था साग। कुछ दिन पहले ही पालक पनीर बना था, बट उसके बाद हस्बैंड ने बोला इस बार साग भी बनाओ, तो फिर साग मैंने नीचे ही सब्जी की रेड़ी लगती है तो वहाँ से ख़रीद लिया था, क्योंकि सरसों पालक इस बार मैंने पालक से तो पालक पनीर खरीद बना लिया था और सरसों पालक दोनों ही फिर मैंने नीचे से लिए। और साग मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाती हूँ क्योंकि इसमें मेहनत तो लगती ही है साफ़ करने में। उसके बाद इसको आ, सबसे पहले तो धो के सुखाना पड़ता है, साफ़ करना पड़ता है, उसके बाद खैर फिर पकाना पड़ता है, तो मेहनत तो इसमें लगती है, तो थोड़ा ज़्यादा ही बना लेना चाहिए। तो साग बन रहा है, रेसिपी शेयर नहीं करूँगी, रेसिपी तो पहले शेयर की हुई है, बट टेस्टी बना था।
आशा करती हूँ फ्रेंड्स आपको आज का मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, और बताइएगा कैसा लगा आपको मेरा ये व्लॉग। और कुछ नई टाइप का व्लॉग चाहते तो वो बताइएगा कि किस टाइप का व्लॉग बनाऊँ। इस टाइप का मतलब वैसे मैं डेली vlog, daily routine का ही मोस्टली व्लॉग बनाती हूँ और कोशिश करती हूँ कुछ डिफरेंट दिखाने की। और बाकी आपको अच्छा लगा हो फ्रेंड्स मेरा व्लॉग तो इसको लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और अगर आप मेरे चैनल में नहीं हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और if you like if you like it, अगर आपको लगता है it's worth sharing तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ आज का व्लॉग ख़त्म करती हूँ। कल मिलेंगे नई बातों के साथ फ्रेंड्स और नई व्लॉग के साथ। Till then bye bye.